Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों इस वीडियो में हम लोग जानेंगे घर में सोलर लगा रहे हैं तो कैसे कनेक्शन करेंगे। तो आइए हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं तीन हमने सोलर का पैनल लिए हैं, ठीक है। ये इससे हम लोग इसमें कनेक्शन ऐसे देंगे जो कि आप इससे पहले नहीं देखे हैं, ठीक है। तो ये तीन पैनल है और, और क्या डिवाइस लगेगा हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं सोलर चार्जर कंट्रोलर लगेगा और उसके बाद से ये जो लगेगा ये एसी से डीसी बनाएगा, जो सोलर से कनेक्शन आएगा इसमें और इससे डी एसी बनकर और घर में जाकर हम सप्लाई देंगे। तो ये कंट्रोलर लगेगा। उसके बाद से आप तीन बैटरी ले लेना है, ठीक है। तीन बैटरी ले, तीन पैनल solar पैनल के लिए तीन बैटरी लगेगा। यहाँ पे तीन बैटरी जो देख रहे हैं ये सारे को कनेक्शन कैसे करना है आइए हम लोग जा रहे हैं। दोस्तों बहुत सारे ऐसे है कि आप देखें कनेक्शन जो कि डायरेक्ट कनेक्शन हो जाता है, लेकिन इसमें ऐसे नहीं है, कंट्रोल द्वारा हम लोग कनेक्शन करेंगे, बिल्कुल अच्छे से कनेक्शन करेंगे। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक पैनल लेंगे जो कि यहाँ पे दिखा रहे हैं, घर में पैनल लगेगा, ठीक है। पैनल में हम कनेक्शन कैसे करेंगे पूरे वीडियो में हम लोग जानेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने देखा होगा आपने प्लस और माइनस का उसमें निशान होता है सोलर में, ठीक है। तो पहले प्लस और माइनस हम लोग जान लेते हैं। यहाँ पे प्लस और माइनस देखेंगे आप तो इसमें कैसे कनेक्शन करेंगे हम लोग जान लेते हैं। प्लस और माइनस जो है ना आपस में लूप कर लिए, तीनों पैनल को लूप कर लेना आपस में, ठीक है। ऐसे करके आपको लूप कर लेना है, ठीक है। रेड को और ब्लैक को लूप कर लेना है। ओके दोस्त, लूप करके उसके बाद से ये सारे को कनेक्शन कहाँ पे देना है, इसके लिए एक आपको एमसीबी लगाना पड़ेगा टू पोल का। दोस्तों आगे हम बताएंगे एमसीबी क्यों लगा रहे हैं, आपको आगे बताएंगे, ठीक है। उसके बाद से आपको इसमें क्या करना है, फेस और न्यूट्रल जो है इसका जो ब्लैक प्लस और माइनस इसमें लगा लेना है इसे, ठीक है। प्लस और माइनस इसमें लगा लेना है। उसके बाद से यहाँ से निकाल कर सीधे इस सोलर चार्जर कंट्रोलर इसमें डालेंगे। इसमें छह पॉइंट देख रहे हैं, एक जो सोलर से है ना, आपको बता दूं यहाँ पे एक सोलर से प्लस माइनस आएगा, उसके बाद ये दो सेंटर में देख रहे हैं ना, ये चार्ज होगा बैटरी में जाएगा, ठीक है। उसके बाद से यहाँ से जो देख रहे हैं ना, ये ये आप चाहे तो आप डायरेक्ट सोलर कंट्रोलर से आप लाइट जला सकते हैं। जैसे कि धूप निकला है, धूप निकला है तो उसमें क्या करेंगे आप डायरेक्ट घर में अगर कनेक्शन देते हैं तो ये आपको डायरेक्ट चलेगा, ठीक है ना। अगर रात में आप चलाएंगे तो नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो यहाँ से आप दो पॉइंट से आप दे सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ से हम लूप करके इसमें कनेक्शन कर देंगे प्लस माइनस को, ठीक है। यहाँ पे कनेक्शन कर दिया हमने, ठीक है। यहाँ पे जो देख रहे हैं कनेक्शन हो गया, ये इसलिए लगाया है इसके, ये कंट्रोल अगर कुछ मसला होता है यहाँ पे तो यहाँ से ऑफ करके आप निकाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद से, उसके बाद से क्या करना है, कनेक्शन देना, यहाँ पे भी एक और ब्रेकर लगाना है और यहाँ से दो पॉइंट उठाना है जो बैटरी के चार्ज के लिए, ठीक है। ये एमसीबी यहाँ पे भी आप लगाएं, ठीक है।
यहाँ पे लगाकर यहाँ पे दो प्लस माइनस ले लेना है। उसके बाद से आपको बता दूँ, कंट्रोल की हम लोग बात कर रहे हैं, ये कंट्रोल में ये दो पॉइंट बच गया ना। अगर आप दिन में लाइट चला रहे हैं तो डायरेक्ट यहाँ से कनेक्शन आप देखिए बॉल देख रहे हैं, डीसी बॉल लगेगा, डीसी बॉल रहेगा और एक स्विच लगाकर यहाँ से आप कनेक्शन देकर कनेक्शन चला सकते हैं। और दोस्तों आपको बता यहाँ पे एल सी बी लगाए हैं, क्यों? क्योंकि आगे आपको बताते हैं क्यों लगाए हैं। यहाँ पे पहले हम लोग बैटरी के जान लेते हैं कनेक्शन, ठीक है। ये बैटरी से हम लोग कनेक्शन लूप कर लेना है इसमें एल सी बी में, ठीक है, और इसको लूप करना है, तीनों बैटरी को आपस में आपको लूप कर लेनी है इसे। उसके बाद से ये जो डीसी और एसी का है जो डिवाइस, इसमें कनेक्शन कर देना है, ठीक है। और ये चार्जर का भी यहाँ पे लगा देना है, क्यों? क्योंकि जब ये सोलर जब आए, ये यहाँ पे कंट्रोलर से चार्ज होगा, ये फुल चार्ज हो जाएगा, तो यहाँ से फिर हम पावर यहाँ से आउट करेंगे, तो पावर आउट करेंगे, इसमें हम इन कर देंगे, ठीक है। इन कर दिए, इन करने के बाद से यहाँ से ये पूरे इसे मुकम्मल कर लेना है। इन करने के बाद से आपको यहाँ से आउट करना है, सीधे पैनल में ले जाकर डाल लेना है, ठीक है, इस पैनल में घर में। तो दोस्तों यहाँ पे आप समझे, यहाँ पे क्या है कि आपको आपस में लूप कर लेना है। लूप करने के बाद से उसके बाद से ये यहाँ पे डिवाइस लगाया हुआ है, यहाँ से कंट्रोल यहाँ से करके और इस कंट्रोल रूम में लेके जाना। आप चाहे तो डायरेक्ट लगा सकते हैं, लेकिन वो सही नहीं रहता है। अगर कोई भी मसला हुआ तो आप यहाँ से बंद करके आप इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक ब्रेकर लगाएंगे तो बहुत अच्छा होगा। उसके बाद से ये दो पॉइंट जो है ये बैटरी को चार्ज करता है, ठीक है। यहाँ से ये चार्जेबल है ना, ये बैटरी को चार्ज करता है। उसके बाद से ये आपको दो पॉइंट है, आपको बताया था पहले कि आप डायरेक्ट डीसी बल्ब लगाकर यहाँ से आप दिन में आप चला सकते हैं, रात होगा तो ये चलेगा नहीं, ठीक है। उसके बाद यहाँ से जो है ना, आप यहाँ सप्लाई जाएगा इस डिवाइस में, चार्जेबल डिवाइस में जो है, ये यहाँ से क्या होगा कि आपको इन होगा डीसी और एसी आपको आउट होगा, आपके लोड के हिसाब से आप ये लगा सकते हैं चार्जेबल बैटरी, ठीक है। और ये ऐसा कनेक्शन देते हैं आपका घरों में आप पंखा चलाए, लाइट चलाए या टीवी चलाए, ये सारे चला सकते हैं, ठीक है, ठीक है दोस्त। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताएं, ये आपके हेल्पफुल है कि नहीं। अगर नए व्यूअर है तो कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और पुराने व्यूअर है तो कमेंट करके बताएं आप भी कि ये वीडियो कैसी लगी। आगे आप वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।